बहुत समय पहले एक बुद्धिमान सम्राट था जिसे फूल बहुत पसंद थे। उन्होंने अपने राज्य के बच्चों के बीच एक प्रतियोगिता आयोजित करके अपना उत्तराधिकारी चुनने का निर्णय लिया। उन्होंने प्रत्येक बच्चे को एक बीज दिया और कहा कि इसे गमले में रोपें और एक साल तक इसकी देखभाल करें। जो बच्चा सबसे सुंदर फूल लाएगा वह अगला सम्राट होगा। बच्चों में पिंग नाम का एक लड़का था जिसे बागवानी पसंद थी। वो अपना बीज घर ले गया और गमले में रोप दिया। वो उसे हर दिन पानी देता था और उसके अंकुरित होने का इंतजार करता था, लेकिन कुछ न हुआ। पिंग हैरान और दुखी था। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या उसने कुछ गलत किया है। उसने मिट्टी बदलने की कोशिश की और यहाँ तक कि बीज को गाना भी सुनाया, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ। पिंग को शर्म महसूस हुई। वो बादशाह को अपना खाली बर्तन नहीं दिखाना चाहता था, लेकिन झूठ भी नहीं बोलना चाहता था। एक साल बीत गया और बच्चों के लिए अपने बर्तन महल में लाने का समय हो गया। पिंग ने देखा कि अन्य बच्चों के पास विभिन्न रंगों और आकारों के सुंदर फूल थे। उसे और भी शर्मिंदगी महसूस हुई। उसका मन हुआ कि अपना गमला छिपा दे या भाग जाए, लेकिन उसने साहस जुटाया और अपना खाली बर्तन पकड़कर अन्य बच्चों के साथ पंक्ति में खड़ा हो गया। दूसरे बच्चे उस पर हंसते थे और उसे गालियां देते थे। पिंग की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। सम्राट आए और बच्चों की पंक्ति के साथ साथ चले और उनके फूलों का निरीक्षण किया। उन्होंने कुछ की प्रशंसा की, कुछ की आलोचना की और उनके पौधों के बारे में प्रश्न पूछे। ऐसा लग रहा था कि वह किसी खास चीज की तलाश में था, लेकिन उसे नहीं मिला। अंततः वह पिंग पहुंचा और उसने अपना खाली बर्तन देखा। वो मुस्कुराया और बोला, तुम्हारा नाम क्या है, बच्चे? पिंग ने अपना सिर झुकाया और कहा, मैं पिंग हूँ, महामहिम। राजा ने पूछा, खाली बर्तन क्यों लाए हो? पिंग ने उत्तर दिया, मैंने वो बीज बोया जो आपने मुझे दिया था और हर दिन उसकी देखभाल की, लेकिन वो विकसित नहीं हुआ। मैंने सब कुछ करने की कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। मैं कोई दूसरा पौधा नहीं लाना चाहता था या आपसे झूठ नहीं बोलना चाहता था। मैं बोलना नहीं चाहता था, इसलिए मैं अपना खाली बर्तन ले आया। मुझे खेद है कि मैंने तुम्हें असफल कर दिया। सम्राट ने कहा, तुमने मुझे निराश नहीं किया है, पिंग। तुम सफल हो गए हो। तुम एकमात्र व्यक्ति हो जो ईमानदार और वफादार रहे हो। जो बीज मैंने तुम्हें दिए थे वे सब सूख गए और विकसित नहीं हो सके। तुम एकमात्र ऐसे व्यक्ति हो जो मेरे लिए एक खाली बर्तन लाए हो। आपने मुझे अपना साहस और वफादारी दिखाई है। आप ही वह व्यक्ति हैं जिसे मैं अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहता हूँ। आप इस भूमि के अगले सम्राट होंगे। बाकी बच्चे हैरान और शर्मिंदा थे। उसे एहसास हुआ कि उसने बादशाह से धोखा किया है और झूठ बोला है। उसने सिर झुकाकर माफी मांगी।
उसने सम्राट को धन्यवाद दिया और अपना सर्वश्रेष्ठ करने का वादा किया। सम्राट ने लोगों को अपने फैसले की घोषणा की और पिंग के गुणों की प्रशंसा की। लोगों ने खुशी मनाई और पिंग की जीत का जश्न मनाया। पिंग एक अच्छा और बुद्धिमान सम्राट बन गया जिसने न्याय और करुणा के साथ शासन किया। उन्हें खाली बर्तन की सीख हमेशा याद रहती थी। ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है।
बहुत समय पहले दूर एक देश में एक बूढ़ा बांस काटने वाला व्यक्ति और उसकी पत्नी रहते थे। वे निर्धन और निःसंतान थे, परंतु सुखी और संतुष्ट थे। एक दिन बांस काटने वाला कुछ बांस काटने के लिए जंगल में गया। जब वह बांस को काट रहा था तो उसने देखा कि उसके अंदर से एक तेज रोशनी आ रही है। उसे उत्सुकता हुई और उसने डंठल खोल दिया। उसे आश्चर्य हुआ जब उसने अंदर एक छोटी सी बच्ची को पाया। वह इतनी छोटी थी कि उसकी हथेली में आ सकती थी। वह अत्यंत सुंदर एवं तेजस्वी भी थी। बांस काटने वाला बहुत खुश हुआ और बच्ची को घर ले गया। उसने उसे अपनी पत्नी को दिखाया, जो भी उतनी ही प्रसन्न हुई। उन्होंने उसे अपनी बेटी के रूप में अपनाने का फैसला किया और उसका नाम कागुया रखा, जिसका अर्थ है चमकदार राजकुमारी। वे उससे प्यार करते थे और उसकी अपने परिवार की तरह देखभाल करते थे। कगुया बड़ी होकर एक प्यारी युवा महिला बनी। वह दयालु, सौम्य, चतुर और शालीन थी। उसमें एक रहस्यमय आकर्षण भी था जो उसे देखने वाले हर किसी को आकर्षित करता था। उसके कई प्रशंसक और चाहने वाले थे, लेकिन उसने उन सभी को अस्वीकार कर दिया। उसने कहा कि वह इस दुनिया की नहीं है और उसे एक दिन अपने असली घर लौटना होगा। एक दिन देश के सम्राट ने कागुया की सुंदरता के बारे में सुना और उससे विवाह के लिए हाथ मांगने के लिए एक दूत भेजा। कगुया ने सम्राट के प्रस्ताव को यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया कि वह उससे या किसी और से शादी नहीं कर सकती। सम्राट दृढ़ रहा और उसने उसे मनाने के लिए और अधिक दूत और उपहार भेजे। कगुया ने फिर भी इनकार कर दिया और सम्राट से उसे अकेला छोड़ने के लिए कहा। सम्राट क्रोधित हो गया और उसने कागुया को बलपूर्वक ले जाने का निर्णय लिया। उसने उसे पकड़ने और अपने महल में लाने के लिए अपने सैनिक भेजे। हालांकि जब वे कागुया के घर पहुंचे तो उन्होंने उसके चारों ओर एक चमकदार रोशनी देखी। वे इसमें प्रवेश या उसके पास नहीं जा सकते थे। उन्होंने उस पर तीर चलाने और पत्थर फेंकने की कोशिश की, लेकिन वे वापस लौट आए और उन पर हमला कर दिया।
उन्हें एहसास हुआ कि कागुया के पास कोई अलौकिक शक्ति थी जो उसकी रक्षा करती थी। इस बीच कगुया को पता था कि पृथ्वी पर उसका समय समाप्त हो रहा है। उसने सम्राट को एक पत्र लिखा जिसमें उसे अस्वीकार करने के लिए माफी मांगी और बताया कि वह इस दुनिया से नहीं है। उसने अपने माता-पिता और दोस्तों को भी पत्र लिखकर उनके प्यार और दयालुता के लिए धन्यवाद दिया। उसने अपनी कृतज्ञता के प्रतीक के रूप में उन्हें कुछ उपहार दिए। फिर उसने आकाश की ओर देखा और चंद्रमा से एक सुनहरा बादल उतरता हुआ देखा। यह उसके असली माता-पिता, जो चंद्रमा के राजा और रानी थे, द्वारा भेजा गया एक दिव्य रथ था। वे उसे वापस अपने राज्य में ले जाने आए थे। कगुया को एक ही समय में दुख और खुशी महसूस हुई। उसने अपने सांसारिक माता-पिता को अलविदा कहा और उन्हें कसकर गले लगाया। उन्होंने अपने दोस्तों और प्रशंसकों को भी अलविदा कहा, जो उन्हें छोड़ने के लिए उनके घर के बाहर एकत्र हुए थे। वह रथ पर चढ़ गई और चंद्रमा लोगों के साथ उड़ गई। जैसे ही वह चली गई, उसने दुख और खुशी के आंसू बहाए। उसके आंसू आभूषणों में बदल गए जो पृथ्वी पर गिरे। जिन लोगों ने उन्हें जाते हुए देखा वे उनके जाने से आश्चर्यचकित और दुखी थे। उन्होंने उसके सच्चे घर में सुख और शांति की कामना की।